आज फिर आपके सामने हम आए हैं एक बार ट्रेंड लेकर के कि क्या ट्रेंड चल रहा है, और इस बार थोड़ा सा ज्यादा सतर्क होने की जरूरत है क्योंकि DEEPFAKE जो ट्रेंड चल रहा है, आपको पूरा मामला बताते हैं, फिर बताते हैं कि ये DEEPFAKE क्या है। तो मेरे पीछे दो तस्वीर है, एक तस्वीर है ज़ारा पटेल की और दूसरी है रश्मिका मंदाना की। रश्मिका मंदाना को आप जानते होंगे। तो हुआ कुछ ऐसा कि रश्मिका मंदाना की एक वीडियो वायरल होती है जो कुछ इस तरह की है, या हमारे सामने इमेज है, वीडियो आपने देखी होगी सोशल मीडिया पर। उस वीडियो के बाद में कहीं पता चलता है, जब हर लोग बात करने लगते हैं, अभिषेक नाम का एक यूजर है, वो एक स्टोरी अपने इंस्टाग्राम, अपने ट्विटर पर एक ट्वीट डालते हैं इस वीडियो को टैग करते हुए, और उसमें लिखते हैं कि there is an urgent need for legal and regulatory framework for this deep fake in India. अब बात कुछ ऐसी थी कि वीडियो को बाद में पता चला, पहले नहीं पता चला, जब तक ये वीडियो वायरल हो गई, बहुत लोगों तक पहुंच गई, बाद में पता चलता है कि ये एक्चुअल में DEEPFAKE है। अब DEEPFAKE क्या होता है वो बताता हूं। तो DEEPFAKE में इंसान वही होता है, बस शक्ल बदल दी जाती है। तो हुआ कुछ ऐसा था कि ज़ारा पटेल ने एक वीडियो डाली थी कभी, और वो वीडियो अचानक से वायरल होने लगती है। लेकिन वायरल कब होती है? जब उसमें शक्ल लगी रहती है मंदाना की। जी हाँ, वायरल तब होती है क्योंकि एक एक्ट्रेस की अब आ गई शक्ल वहां पर। तो जब बहुत वायरल हो गई तो अभिषेक ने, क्योंकि अभिषेक को पता चला, अभिषेक ने इस बारे में बात करी, और अभिषेक की बात वायरल नहीं हुई, बात हुई अब अमिताभ बच्चन की, क्योंकि अमिताभ बच्चन ने उस ट्वीट पर रिप्लाई करते हुए लिखा कि yes, this is a strong case for legal, क्योंकि यहां पर अभिषेक कह रहे थे कि ये जो वायरल वीडियो है रश्मिका मंदाना की, वो एक्चुअली में एक DEEPFAKE वीडियो है और इस DEEPFAKE पर काम करना बहुत जरूरी है। उसके बाद केंद्रीय मंत्री आपको राजीव ने, राजीव चंद्रशेखर जो है, उन्होंने रिप्लाई करा। उन्होंने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी जो हमारे हैं वो कमिटेड हैं इस बात को इंश्योर करने के लिए for safety and trust of digital नागरिक यूजिंग इंटरनेट, कि जितने लोग इंटरनेट यूज कर रहे हैं उनकी सेफ्टी पूरी तरह से उसका वो ध्यान रखते हैं। फिर उन्होंने कुछ रूल्स के बारे में बात करी, मैं आपको बताता हूं। उन्होंने कहा कि under the IT rule notified in April 2023, it is a legal obligation for platforms to ensure no misleading information is posted, कि किसी भी तरह की मिस इंफॉर्मेशन पोस्ट नहीं की जाएगी, और अगर कर दी जाती है तो वो लिखते हैं कि ensure that when reported by any user और government, misinformation is removed within 36 hours, कि 36 घंटे के अंदर अंदर उसको हटाना होता है। अब उसके बाद वो कहते हैं कि if platform do not comply with this, rule 7 will apply and platform can be taken to court by aggrieved person under provision of IPC. IPC की धारा के अंदर उस मामले को कोर्ट में लेकर के जाया जा सकता है। ठीक है, तो ये आप DEEPFAKE के बारे में आगे उन्होंने कहा कि deepfake are latest and even more dangerous and damaging form of misinformation and need to be dealt with, कि ये जो DEEPFAKE है, क्योंकि आप खुद ही सोचिए, आपकी शक्ल और किसी और का जिस्म, मतलब कैसे भी वीडियो बनी हुई होगी और उस पर आपकी शक्ल लगा दी जाएगी, और जब वो वीडियो आपके घर वालों तक, आपके दोस्तों तक, आपके परिजनों तक पहुंचेगी तो उनको ये नहीं लगेगा, उनको लगेगा कि ये वाकई में आपकी वीडियो है। जब इतनी बड़ी एक्ट्रेस के साथ ही हो सकता है तो किसी के साथ भी हो सकता है। तो इस बारे में सब लोग बात कर रहे हैं क्योंकि DEEPFAKE जो है वो एक्चुअली में आज के टाइम पर थ्रेट बन गया है। एआई जो हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, जो हम मशीन लर्निंग की बात करते हैं, तो ये मशीन लर्निंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो हमें हेल्प जरूर कर रहा है, लेकिन हेल्प करने के साथ साथ वो कहीं ना कहीं कुछ गलत हाथों में पड़ रहा है और वहां से इसको मिसयूज भी किया जा रहा है। तो ये जो पूरा मामला है इस पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। और इस पर रश्मिका मंदाना ने एक स्टोरी भी डाली है, मैं आपको स्टोरी के बारे में बताता हूं। उसमें उन्होंने पूरा पूरा लिखा है साफ साफ। To share this and I have to talk about this deepfake video of me being spread online. Something like this is honestly extremely scary, not only for me, but also for each one of us who today is vulnerable to so much harm because of how technology is being misused. Today, as a woman, as an actor, I am thankful to my family, friends, and well-wisher who are my protection and support system. But if this happened to me when I was in school or college, I genuinely can't imagine how could I have ever tackle this. We need to address this as a community with urgency before of, before more of us are affected by such identity theft. तो ये रश्मिका मंदाना की तरफ से आपको ट्विटर और इंस्टाग्राम दोनों पर ही लिखा गया है। और वाकई ये बात भी उनकी बिल्कुल सही है कि अगर वो एक फेमस एक्ट्रेस नहीं होती तो ये कोई आम आदमी के साथ जो स्कूल और कॉलेज में अगर उसके साथ होता तो कैसे डील करता वो इसके साथ। अगर आपके साथ ही होता तो आप कैसे डील करेंगे इसके साथ। तो आपको DEEPFAKE के बारे तो मैंने बता दिया, आपको इस Video के बारे में मैंने बता दिया। आपको क्या लगता है, क्या वाकई इस चीज की अब अर्जेंसी आ गई है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के जिस तरह से मिसयूज किया जा रहा है उस पर एक सख्त कानून बनाना चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस Video को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।